नेताजी सुभाज बोच के निकड समन्दी जन भारत का गवरो बढ़ाने वाली आजाध हिंद फोच के जामाज सदस्य उनके परिजन यहां उपस्तित कलाव और सहित्य जगत के दिगज और बंगाल की इस महान धर्ती के मेरे भाई और बहनों आज कोलकाता में आना मेरे लिए बहुत भावुक कर देने वाला अक्षण है बच्पन से जब यह नाम सुना नेता जी सुभा चंद्रबोस मैं किसी भी स्थिती में रहा परिस्थिती में रहा यह नाम कान में पढ़ते ही एक नई उर्जा से भर गया हूं इतना विराट व्यक्तित्व की है उनकी व्याक्षा के लिए शब्द कम पढ़ जाएं इतनी दूर की द्रश्टी कि वहां तक देखने के लिए अनेकों जन्म लेने पढ़ जाएं विकट से विकट परिस्थिती में भी इतना होसला इतना साहस कि दुनिया की बड़ी से बड़ी चुनोती ठहर न पाए मैं आज नेता जी सुभास चंद्र बोश के चरणों में अपना सीष जुकाता हूं उन्हें नमन करता हूं और नमन करता हूं उस मा को प्रभादेवी जी को जिनोंने नेता जी को जन्म दिया आज उस पवित्र दीन को एक सो पचीस वर्ष हो रहे हैं एक सो पचीस वर्ष पहले आज के ही दिन मा भारती की गोद में उस वीर सपूत ने जन्म लिया था जिसने आजहाद भारत के सपने को नहीं दिशा दी थी आज के ही दिन गुलामी के अंधरे में वो चेतना फुटी थी जिसने दुनिया की सबसे बड़ी सत्ता के सामने खड़े ओकर कहा था मैं मैं तुम से आजहादी मांगूँगा नहीं आजहादी चीन लूँगा आज के दिन सिर्फ नेताजी सुभात का जन्म ही नहीं हुआ था बलकि आज भारत के नए आत्मगौरव का जन्म हुआ था भारत के नए सैन्य कौशल का जन्म हुआ था मैं आज नेताजी की 125 वी जन्म जैन्ति पर कृतग्य राष्ट की तरब से इस महापुरुष को कोटी-कोटी प्रणाम करता हूं उन्हें सेल्यूट करता हूं साथियों मैं आज बालक सुभास को नेताजी बनाने वाली उनके जीवन को तप त्याग और तितिक्छा से घणने वाली बंगाल की इस पुन्य भूमी को भी आधर पुर्वक नमन करता हूं करता हूं